हेलो दोस्तों, मैं फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पे। तो दोस्तों आप जैसा कि देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने एक गूगल से एक फ़ोटो डाउनलोड किया है शेर का, जिसमें सारे एंगल है, यानी कि हर तरह का शेर का एंगल व्यू है। तो मैं इन सबको ट्रेस करूंगा और एक वीडियो में यूज करूंगा। तो सबसे पहले मैं इस वाले शेर को ट्रेस करूंगा। तो एक न्यू वेक्टर लेयर मैंने क्रिएट किया और इस वेक्टर लेयर का मैंने नामकरण कर दिया है। तो इसमें, इस लेयर में सबसे पहले मैं इसके फेस को ड्रॉ करूँगा। तो ज्योमेट्री टूल मैंने सेलेक्ट कर लिया है और उसकी मदद से मैं इसके फेस का पहले आउटलाइन ड्रॉ करूँगा। तो जैसे जैसे इसके फेस के आउटलाइंस है दोस्तों, उसी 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 हिसाब से मैं पॉइंट्स दूंगा। पहले सिर्फ पॉइंट्स दूंगा, बाद में उनको लाइंस को मैं अपने हिसाब से जैसे जैसे उस लाइंस हैं वैसे वैसे मैं कर दूंगा। तो यहाँ पे पहले मैं सिर्फ पहले आउटलाइन ड्रॉ कर रहा हूँ ये फेस का। तो बहुत सारे लोगों का मेरे चैनल पे कमेंट आता है दोस्तों कि हम अपना कैरेक्टर कैसे बनाएं, तो इसी पे मैं ये वीडियो बना रहा हूँ ताकि आप समझ सकें। तो इस सिलेक्शन टूल की मदद से सेलेक्ट किया, इसके आउटलाइन को मैं पतला कर देता हूँ, बिल्कुल पतला कर दिया। अब इस टूल की मदद से अब मैं इस लाइन्स को अपने अपने शेप में लाऊंगा। तो इस पर क्लिक किया और इस लाइन को उठा करके ऊपर कर दिया। फिर इस वाले लाइन को भी ऊपर किया और यहाँ से थोड़ा सा नीचे की तरफ कर दिया ताकि शेप में आ सके। फिर जूम करेंगे यहाँ इसके फेस के पास का, इसको भी थोड़ा सा कर्व शेप में दे दिया। फिर इस वाले लाइन की बारी, इसे भी थोड़ा उठा करके आगे की तरफ खींचेंगे, गोल साफ शेप में आ गया, इसे भी थोड़ा गोल शेप में लाएंगे। तो इसी तरीके से मैं सारे लाइन्स को अपनी अपनी जगह पे फिट करूँगा। तो दोस्तों मैं अब इसमें कलर की बारी, तो कलर के लिए बहुत सिंपल है दोस्तों। ये पहले मैं इसको कर दूँ, हाँ ये यहाँ हो गया, तो ये हो चुका है। अब मैं इसमें कलर दूंगा। तो इसके लिए कलर के लिए मैं प्लस वाले आइकन पे क्लिक किया, फिर इसको सेलेक्ट किया, कलर सेलेक्ट किया और पेंट बकेट की मदद से इसमें कलर कर दिया। तो ये सिर्फ पूरा बाल का कलर हो गया दोस्तों। मुझे इसमें फेस का भी कलर देना है, तो पहले फिर से मैंने ज्योमेट्री टूल सेलेक्ट किया और ओपेसिटी कम कर दिया है ताकि मुझे पता चल सके कि शेर का फेस कहाँ से कहाँ तक है। और ज्योमेट्री टूल की मदद से मैं फिर से ये आउटलाइन ड्रॉ कर रहा हूँ, लाइन से सटा करके इसके थिकनेस को पतला कर देता हूँ। फिर से इस टूल की मदद से अब इसको इसको शेप में लाएंगे। तो यहाँ से तो शेप में आ गया, यहाँ ठीक है, इसको भी थोड़ा सा नीचे की तरफ कर देता हूँ। तो ये शेर का फेस बिल्कुल रेडी हो गया दोस्तों। अब कलर की बारी, तो ये कलर सेम रहेगा जैसे मैंने कलर पिछली बार किया वैसे किया, तो ये कलर भी हो गया। तो अब ये शेर का फेस और बाल दोनों बन चुका है दोस्तों। अब बारी है इसके कान की, तो फिर से मैंने ज्योमेट्री टूल सेलेक्ट किया, एक ट्रायंगल ड्रॉ किया, इसके आउटलाइन को पतला कर देता हूँ और फिर इस टूल की मदद से मैं इसे थोड़ा थोड़ा कर्व शेप दूंगा ताकि ये प्रॉपर लग सके कि हाँ भाई हमारा शेर है ये। तो ये मैंने कर दिया। अब कलर सेम रहेगा, कलर जो मैंने इसके फेस का कलर दिया है वही कलर रहेगा। आप लोगों को बता दूं दोस्तों, इसमें कलर करने के लिए बहुत लफड़ा होता है, तो इसीलिए मैंने जो पहले एक आउटलाइन ड्रॉ किया उसमें पूरा एक ही कलर दिया। उसके बाद इसके अंदर जो मुझे दूसरा कलर चाहिए तो मैंने वैसे किया, जैसे जैसे मैंने किया दोस्तों वैसे वैसे आप भी कीजिएगा तो कलर में आपको दिक्कत नहीं आएगी। तो ये फेस का तो रेडी हो गया। फेस में मैं थोड़ा इसके नाक, आँख और मुँह भी बना दूँ। तो ज्योमेट्री टूल मैंने सेलेक्ट कर लिया है, ब्लैक कलर तो पहले से ही सेलेक्ट है। तो पहले मैं इसके नाक को बना रहा हूँ। तो लाइन से सटा के जब भी लाइन ड्रॉ करें दोस्तों उसमें कलर फिल करना पड़ेगा, तो लाइन से सटा करके ही लाइन ड्रॉ करें तभी उसमें कलर होगा। तो ये लाइन ड्रॉ हो चुकी है, इसके थिकनेस को कम कर देता हूँ। अब इसमें कलर की बारी, तो ब्लैक कलर पहले से सेलेक्ट है, थोड़ा सा इसे कर भी कर देते हैं। हाँ, अब इसमें पेंट बकेट की मदद से कलर कर देता हूँ। नाक का हो गया, अब माउथ की बारी। तो माउथ में सिर्फ क्या है दोस्तों, सिर्फ लाइन ड्रॉ करेंगे और कुछ नहीं। तो एक लाइन मैंने ड्रॉ किया, इसके थिकनेस को हल्का ही कम करेंगे, ज़्यादा कम नहीं करेंगे, नहीं तो जब हम वीडियो रेंडर करेंगे दोस्तों तो ये दिखेगा ही नहीं। तो इसको मैं थोड़ा सा अपने शेप में ला दूँ, नीचे से इधर से भी कर दिया, तो ये शेर का माउथ भी रेडी हो गया। अब इसमें वेलोसिटी ओपेसिटी बढ़ा के देखेंगे तो हाँ ये बिल्कुल रेडी है, मगर आँख जो दोस्तों आपको दिख रहा है ये थोड़ा गड़बड़ हो गया, तो आँख को मैं डिलीट कर देता हूँ, इसको मैं अलग लेयर पर ड्रॉ करूँगा।
तो शेर का फेस रेडी है। अब इसके बॉडी पार्ट्स की बारी, तो मैं इसमें लॉक लगाता हूँ। न्यू वेक्टर लेयर फिर से मैं क्रिएट करूँगा। तो यहाँ क्रिएट हो गया। इस लेयर का नामकरण जो करना चाहे कर सकते हैं, मैं फिलहाल कुछ नहीं कर रहा हूँ। ज्योमेट्रिक टूल की मदद से मैं इस फेस के ऊपर से अंदर से लूँगा, क्योंकि ये फेस के नीचे मैंने लेयर क्रिएट किया है, ताकि जब मैं इसके फेस में एनिमेशन दूँ मूविंग का तो ये इधर उधर ना जाए, यानी कि पूरा परफेक्ट लगे कि हाँ ये शेर ही है। तो इसके आउटलाइन को कम कर देता हूँ। फिर से इस टूल की मदद से थोड़ा सा इस वाले लाइन को पहले पॉइंट्स मिला लेता हूँ मैं। इस वाले लाइन को थोड़ा इधर से पचकाया और पचकाता हूँ, ये बराबर हो चुका है। हाँ, अब ये पीछे वाला इस वाले लाइन को भी थोड़ा उठा देता हूँ, इसको भी थोड़ा सा कर्व शेप में दे दूँ, इसको भी थोड़ा नीचे की तरफ खींच देता हूँ। और ये जो है इन दोनों को भी, इन सबको भी मैं राउंड शेप में हल्का हल्का दे सकता हूँ, मगर इसको भी हल्का भी राउंड कर देता हूँ। बस हो गया। कलर की बारी, तो कलर में पिछला वाला कॉपी करूँगा, इस वाले वापस में आके यहाँ पेस्ट कर दिया। पेंट बकेट की मदद से मैं इसमें कलर कर देता हूँ। तो ये इसका बॉडी भी बन गया दोस्तों। अब बारी है, अब बारी है इसके पैर बनाने की। तो इसमें लॉक लगाऊंगा, न्यू वेक्टर लेयर में फिर से क्रिएट करूँगा, यानी कि टांग बनाने की बारी है। तो ये इसके चार टांग है, तो चार, चारों टांग में बनाऊंगा। तो पहले मैं न्यू वेक्टर लेयर पहले क्रिएट करता हूँ। तो इसके सबसे पहले मैं आगे वाला टांग बनाऊंगा, यानी कि फ्रंट। पहले जो इसके आगे दो दो टांगे हैं उन टांगों को मैं बनाऊंगा। तो यहाँ नामकरण कर देते हैं, नाम जो रखना चाहे आप रख सकते हैं। मैं फ़िलहाल सोच रहा हूँ कि क्या नाम रखूँ, तो नाम ज़्यादा सोचने का नहीं, बस एल वन रख देते हैं, बहुत है इतना। तो मैं यहाँ पे नाम कर दिया है। अब मैं इस टांग को बनाऊँगा, ज्योमेट्री टूल सेलेक्ट कर लिया है, ब्लैक कलर सेलेक्ट है। अब ब्लैक कलर सेलेक्ट है पहले से ही, तो यहाँ से यहाँ तक इसमें सिर्फ मैं आधी टांग ड्रॉ करूँगा, यानी कि एक टांग को दो पार्ट में ड्रॉ करूँगा, तभी मैं इसमें चलने का एनिमेशन लगा सकता हूँ। तो ये फिलहाल पहला पार्ट मैं ड्रॉ कर रहा हूँ, तो आउटलाइन है ये, तो ये इसको बंद कर दिया, ये हो गया। अब इसके थिकनेस को कम कर देते हैं, तो ये थिकनेस इसका कम हो गया। अब इसको शेप में लाना है, तो इस टूल की मदद से शेप में ला देते हैं। शेप में तो पहले से ही है ये, थोड़ा सा हल्का सा इधर से उठाया, इधर से पचका दिया, तो बस इतना ही। नीचे वाले लाइन को थोड़ा राउंड करेंगे, ये इस वाले लाइन को, ताकि जब हम एनिमेशन लगाएं पाँव में चलने का तो कहीं से खाली स्पेस नहीं दिखना चाहिए। कलर मैंने पेस्ट किया, वही बॉडी पार्ट वाला कलर कर दिया। अब ये जो लाइन आपको दिख रही है बॉडी के ऊपर, इस लाइन को हाइड करने के लिए इसी कलर में एक लाइन इसके ऊपर लाइन के ऊपर ड्रॉ कर देंगे। तो ये देखिए लाइन हाइड हो चुकी है। तो हाथ का एक पार्ट ड्रॉ हो गया। अब दूसरे पार्ट की बारी, तो नया वेक्टर लेयर में फिर से इसके ऊपर क्रिएट करूंगा। इसका भी नामकरण जैसे मैंने किया था वैसे ही कर दूंगा, और एक आउटलाइन जैसे जैसे इसके पाँव है वैसे वैसे मैं आउटलाइन दूंगा दोस्तों। तो ये दूसरा पार्ट है उसी पैर का, तो इसको ऊपर किया, इसको यहाँ से बंद कर दिया। अब इसको थिकनेस को मैं कम करूँगा सिलेक्शन टूल की मदद से, तो इस पर क्लिक किया और इसके थिकनेस को भी कम कर दिया। अब इस टूल की मदद से इस वाले लाइन को ऊपर की तरफ राउंड कर देते हैं, ताकि जब हम इस पैर में एनिमेशन लगाएं तो प्रॉपर तरीके से मूव हो, कहीं से कुछ खाली स्पेस ना दिखे, लगे कि हाँ हमारा कैरेक्टर प्रॉपर बन चुका है। तो ये दूसरा टांग भी हमारा, ये पहला टांग हमारा रेडी है, इसमें कलर की बारी, तो यहाँ प्लस किया, कलर को वही पेस्ट कर दिया और कलर कर दिया। तो ये जो ये लाइन आपको दिख रही है दोस्तों, इस लाइन को हाइड करने के लिए मैंने आपको बताया था, इसी सेम कलर में इस लाइन के ऊपर एक लाइन मैं ड्रॉ कर दूंगा ताकि ये हाइड हो जाए। तो ये लाइन मैंने ड्रॉ किया और इसके ऊपर फिक्स कर दिया। तो ये देखिए ये लाइन भी हाइड हो चुका है, यानी कि एक टांग हमारा रेडी हो चुका है दोस्तों। अब इसी को कॉपी पेस्ट करके इसी के आगे का दूसरा टांग मैं बना दूंगा। तो इसको मैं पहले सिलेक्शन टूल की मदद से सेलेक्ट करूंगा, यानी कि इसमें कलर दोस्तों डिसमैच हो गया है तो मैं इसमें फिर से कलर करूंगा। तो वो लाइन मैंने डिलीट कर दिया जो मैंने इसको लाइन को हाइड करने के लिए किया था। अब मैं फिर से इस पर लाइन ड्रॉ कर दूंगा सेम कलर में, तो ये कलर प्रॉपर हो चुका है। अब सिलेक्शन टूल की मदद से पहले इसे पार्ट को मैं सेलेक्ट करूँगा, कॉपी करूँगा और नीचे मैं जा करके इस बॉडी जो मैंने बनाया है उसके नीचे एक न्यू वेक्टर लेयर मैं क्रिएट करूँगा और उसका नामकरण करूँगा और यहीं पर मैं उस पार्ट को पेस्ट कर दूंगा, यानी कि दूसरे टांग का ऊपर वाला पार्ट, यानी कि फ्रंट का जो दूसरा टांग है उसका ऊपर वाला पार्ट को मैं यहीं पे पेस्ट कर दूंगा। तो ये पेस्ट हो चुका है दोस्तों।
अब मैं इसको अपनी जगह पे लगाता हूँ। तो इसको उठा करके मैं इधर खसकाया तो ये थोड़ा बाहर हो रहा है, तो मैं इसको क्या करूँगा, रोटेट कर दूँगा थोड़ा, तो ये ठीक है। अब मैं इसको अपनी जगह पे बिठा देता हूँ, तो ये अपनी जगह पे ऐसे लगा दिया मैंने इसको, तो ये ठीक है। इसमें कलर नहीं हो रहा, कलर गायब हो गया इसका। तो मैं इसको क्या करूँगा, जो वो मैंने लाइन ड्रॉ किया था इसके ऊपर हाइड करने वाला, तो ये पीछे रहेगा ये पार्ट, तो उस लाइन को मैं डिलीट कर देता हूँ और तब कलर करता हूँ, क्योंकि ये बॉडी के पीछे रहेगा तो ये आउटलाइन हमें दिखेगा नहीं। तो ये हो चुका, पहला पार्ट आ चुका है। अब इसके ऊपर मैं फिर से एक न्यू वेक्टर लेयर पहले क्रिएट करता हूँ दूसरे पार्ट के लिए। तो यहाँ पे इसी पार्ट के ऊपर मैं, यानी कि यहाँ पे न्यू वेक्टर लेयर मैं फिर से पहले क्रिएट करता हूँ। ये कीबोर्ड है मेरा डिजिटल कीबोर्ड, थोड़ा दिक्कत हो रहा था इसलिए मैंने इसको ऑन किया है। यहाँ पे मैं इसको दूसरा पार्ट का कीबोर्ड जो बनाया है उसका मैं नामकरण करता हूँ लेयर का, और यहाँ पे मैं पेस्ट कर दूँगा दूसरा पार्ट को। तो दूसरा पार्ट वाले लेयर पे पहले गया, उसे अनलॉक किया, सिलेक्शन टूल की मदद से उसे सेलेक्ट करूँगा, कंट्रोल सी करूँगा और वापस उसी लेयर पे आऊँगा जिस लेयर पे मुझे इसको पेस्ट करना है। यहाँ कंट्रोल we किया, वापस पेस्ट हो गया। थोड़ा जूम कर लेते हैं और इसको उठा करके अपनी जगह पे लगाते हैं। तो इसको रोटेट करना पड़ेगा क्योंकि ये, हाँ इसको रोटेट कर दूंगा थोड़ा, इसको अपनी जगह पे बढ़िया से मैं फिक्स कर दूँ ताकि इधर उधर से कोई लाइन बाहर ना दिखे। हाँ तो ये दोनों टांग हमारी जो दोस्तों आगे का रेडी हो चुका है। अब इसी तरीके से मैं इस टाइगर के या लाइन के पीछे के दोनों टांग ड्रॉ करूँगा। तो फिर से मैं न्यू वेक्टर लेयर पहले क्रिएट करता हूँ। ये पीछे के टांग का पहला लेयर ऊपर वाला हिस्सा मैं बनाऊंगा तो उसी का लेयर है ये। तो मैं इसका नामकरण कर देता हूँ। तो नामकरण मैंने फटाफट से कर दिया है, ज्योमेट्री टूल सेलेक्ट कर लिया है और ब्लैक कलर तो पहले से ही है। तो अब मैं इसके पीछे वाले टांग का पहले बनाता हूँ ये, हाँ इस वाले को। तो यहाँ से मैं स्टार्ट करूँगा, नहीं यहाँ पर से स्टार्ट करता हूँ। हाँ यहाँ पे एक पॉइंट दूंगा मैं यहीं पे, फिर यहाँ से यहाँ किया, बस इसको आधा टांग में ड्रॉ कर रहा हूँ, फिर दूसरे लेयर पे दूसरा आधा पार्ट में ड्रॉ करूँगा, तभी इसमें एनिमेशन प्रॉपर लग सकेगा। अब इसको मैं सिलेक्शन टूल की मदद से इसको, इसके आउटलाइन को पतला कर देता हूँ। तो पतला हो चुका। अब इस टूल की मदद से इसे अपने शेप में लाते हैं। तो मैंने इसे खींच के इधर कर दिया। अब इसको थोड़ा सा पचका दूँ नीचे से, हाँ तो ये अपनी जगह पे एकदम परफेक्ट तरीके से बैठ गया है। तो ये हो गया। हाँ जगह पे मैं इसको बढ़िया से फिट कर देता हूँ। तो इसको जूम करके नीचे से जो है नीचे का सबसे लाइन जो है उसे मुझे गोल रखना पड़ेगा। अब इसमें कलर की बारी, तो सेम बॉडी कलर जो होगा उसी को मैं कॉपी करूँगा और यहाँ पे आके वापस इस लेयर पे आके यहाँ पे पेस्ट कलर करूँगा तो आ गया। यहाँ पेंट बकेट की मदद से कलर कर दिया। तो ये आउटलाइन आपको दिख रहा है दोस्तों, इस आउटलाइन को भी हाइड करेंगे, सेम प्रोसीजर रहेगा सेम कलर में। तो मैंने इसको हाइड कर दिया, आप देख सकते हैं। तो ये हाइड हो चुका है। अब इसके दूसरे पार्ट की बारी, इसमें लॉक लगाया, न्यू वेक्टर लेयर मैंने फिर से क्रिएट किया और इसका नामकरण किया। नामकरण फटाफट कर दिया मैंने। अब फिर ज्योमेट्री टूल की मदद से इसके निचले हिस्सा को मैं बनाता हूँ पहले। तो यहाँ से मैं स्टार्ट करूँगा, तो यहाँ से यहाँ पॉइंट वहीं वहीं दूंगा जहाँ जहाँ से मुझे इसको थोड़ा सा इसके लाइन में थोड़ा बदलाव करना है, वहीं वहीं मैं इसके पॉइंट दूंगा। तो अब यहाँ ये हो चुका है, इसके थिकनेस को कम कर दूँ पहले, तो थिकनेस भी मैंने कम कर दिया है। अब इस टूल की मदद से इसे अपने शेप में लाता हूँ। तो यहाँ से इसको खींच दिया, थोड़ा सा इसको भी फुला दूँ यहाँ, क्योंकि ये उंगलियाँ हैं तो थोड़ी बाहर निकली रहेंगी, तो इसको थोड़ा पचका दूँ, इसको थोड़ा सा उगा दूँ, तो हो गया। अब इसमें कलर की बारी, तो कलर वही रहेगा बॉडी पार्ट का। ये आउटलाइन आपको दिख रहा है, इसको थोड़ा सा कर्व करना पड़ेगा राउंड शेप में, तो मैंने कर दिया। अब इसको हाइड कर देता हूँ मैं, सेम कलर में एक लाइन में ड्रॉ करूँगा इसी के पास। तो एक लाइन मैंने ड्रॉ कर दिया है। अब इसको थिकनेस को हल्का कम कर देते हैं और इस टूल की मदद से इसको ऊपर, इसके ऊपर फिक्स कर देते हैं। तो ये लाइन हाइड हो चुकी है, पिछला टांग का भी रेडी हो चुका है दोनों पार्ट दोस्तों। अब मैं इसी को कॉपी करूँगा, पहले पार्ट को कॉपी किया सेलेक्ट करके, और एक न्यू वेक्टर लेयर में क्रिएट करूँगा जहाँ पे दूसरे टांग का मैंने किया था बॉडी पार्ट, बॉडी के नीचे, यहाँ पे मैं न्यू वेक्टर लेयर क्रिएट करता हूँ, इसका नामकरण करता हूँ। नामकरण हो चुका है।
फटाफट से यहाँ पे कंट्रोल भी करूँगा पेस्ट, तो ये पेस्ट भी हो गया। अब इसको उठा करके अपनी जगह पे लगाना है। तो मैं पहले इसके सेंटर को ऊपर कर देता हूँ, थोड़ा सा रोटेट कर देता हूँ। हाँ तो ये थोड़ा बड़ा हो गया पिछले टांग के हिसाब से, तो ऊपर से थोड़ा सा इसे पचका देंगे, तो इतना नहीं, थोड़ा और पचका, थोड़ा ऊपर कर देता हूँ मैं। तो अब ठीक है। हाँ अब इसमें कलर की बारी, तो कलर तो पहले से ही हो चुका है। अब दूसरे पार्ट की बारी, पहला पार्ट आ चुका है, यहाँ पे फिर से न्यू वेक्टर लेयर मैं क्रिएट करूँगा, तो क्रिएट हो चुका है। इसका भी नामकरण मैं कर दूँ, तो नामकरण भी फटाफट मैंने कर दिया। दूसरे पार्ट को मैं पहले जाता हूँ दूसरे पार्ट वाले लेयर पे, यहाँ पे इसको अनलॉक किया, सिलेक्शन टूल की मदद से सेलेक्ट किया, नहीं ये दूसरा, ये दूसरे लेयर पे मैं आ गया था, ये फिर ये वाला लेयर है हमारा। हाँ तो यहाँ सेलेक्ट किया, कॉपी किया, फिर से वापस उस लेयर पे जाऊँगा जहाँ मैंने खाली किया था, यहाँ पेस्ट करूँगा, तो ये आ चुका है। अब इसे उठा करके अपनी जगह पे लगा देता हूँ मैं, तो यहाँ लगा दिया, थोड़ा सा इसके सेंटर को ऊपर करता हूँ, थोड़ा सा रोटेट करता हूँ। हाँ तो ये अपनी जगह पे लग चुका है। तो हमारे लाइन का दोस्तों चारों पैर रेडी हो चुका है, बॉडी भी रेडी हो चुका है, फेस भी रेडी हो चुका है। अब बारी है हमारे शेर के दुम की, यानी कि पूंछ की। तो पूंछ को हम जहाँ चाहे वहाँ कर सकते हैं, यानी कि यानी कि हम चाहे तो इसके बॉडी पार्ट के ऊपर मैं सबसे ऊपर लेयर पहले क्रिएट करता हूँ एक, यहाँ पे इसका नामकरण कर देता हूँ दुम। अब यहाँ पे मैं ज्योमेट्री टूल की मदद से इसके पूंछ को ड्रॉ करूँगा, तो यहाँ से स्टार्ट करता हूँ मैं, यहाँ पे एक पॉइंट दूंगा, फिर अगला पॉइंट यहाँ, फिर यहाँ अगला पॉइंट सीधा यहाँ आया और इसको बंद कर दिया। फिर इसको थिकनेस को मैं कम कर देता हूँ, फिर इस टूल की मदद से इस लाइन को अपने अपने शेप में लाता हूँ। तो यहाँ से उठा देता हूँ, यहाँ से थोड़ा सा नीचे कर देता हूँ ताकि प्रॉपर शेप में आ सके। हाँ ये ठीक है। अब इसको थोड़ा ऊपर उठाना है और यहाँ से थोड़ा सा नीचे करना है, तो ये अपने शेप में आ चुका है ये पूंछ का बाल। तो इसको भी मैं थोड़ा ऊपर नीचे कर देता हूँ, इसको भी थोड़ा सा अपनी शेप में ला देता हूँ। ये शेप में आ चुका है कलर की बारी। तो नहीं, मैं इसको क्या करता हूँ, कॉपी कलर किया बॉडी पार्ट वाले, यहाँ पे पेस्ट कलर कर दिया। अब पूरे को मैं कलर कर दूंगा, तो ये कलर हो चुका है, मगर ये ऊपर हो गया दोस्तों। क्या करना है, इस लेयर को मुझे नीचे ले जाना है, यानी कि न्यू वेक्टर लेयर मुझे फिर से क्रिएट करना पड़ेगा। मैंने इसे सेलेक्ट किया, कंट्रोल सी किया, कॉपी, और इसके नीचे जाऊंगा जहाँ इसका बॉडी है उसके नीचे एक न्यू वेक्टर लेयर मैं क्रिएट करूँगा। इसका नाम मैं दुम रख देता हूँ पहले, यहाँ पे कंट्रोल भी करूँगा तो ये पेस्ट हो गया। अब वापस उस लेयर पे गया और इस लेयर को मैं डिलीट कर देता हूँ क्योंकि ये गलत जगह मैंने ये लेयर ड्रॉ कर दिया, बना दिया था। अब वापस दुम वाले लेयर पे आया, इसके ओपेसिटी को कम किया और यहाँ ज्योमेट्री टूल की मदद से अब यहाँ पे मैं एक लाइन ड्रॉ करूँगा, इसको दो पार्ट में कर दिया, तो एक लाइन ड्रॉ हो गया। इसके थिकनेस को कम कर देता हूँ, थिकनेस को भी कम कर दिया। अब कलर की बारी, तो कलर में इसको पेंट बकेट की मदद से कलर कर दिया, तो दुम बन के हमारा रेडी है दोस्तों। अब इसके पहले ओपेसिटी को मैंने बढ़ा दिया, यानी कि हमारे लाइन का सारे पार्ट रेडी है बन के। अब मैं चाहूँ, अब मैं इसके आंखों को ड्रॉ करता हूँ, यानी कि लास्ट में सबसे मैं इसकी आंख को ड्रॉ करूँगा। तो न्यू वेक्टर लेयर में सबसे ऊपर पहले क्रिएट किया, इसका नाम आई रख देता हूँ। यहाँ पे मैं इसकी आंख को ड्रॉ करूँगा ज्योमेट्री टूल की मदद से। तो ओपेसिटी मैं थोड़ा कम कर दूँ ताकि मुझे दिख सके कि कहाँ पर इसकी आँख है। तो यहाँ से मैं एक ट्रायंगल ड्रॉ करूँगा पहले, तो यहाँ से नहीं, नहीं, यहाँ पे पॉइंट देंगे, यहाँ से यहाँ पॉइंट, दूसरा यहाँ तीसरा, और इसको क्लोज किया। एक ट्रायंगल मैंने ड्रॉ किया, इसके ऊपर थिकनेस को कम किया। अब बारी है इसको इस इधर से थोड़ा सा ऊपर उठाने की, इधर से भी थोड़ा सा नीचे कर देता हूँ ताकि आंखों वाला फील आ सके। इसको थोड़ा कर्व कर दूँ इस लाइन को। कलर की बारी, व्हाइट कलर मैंने सेलेक्ट किया, पेंट बकेट की मदद से कलर कर दिया, तो कलर हो चुका है। ज्योमेट्री टूल में गया और उसमें मैंने सर्किल सेलेक्ट किया, एक सर्किल मैं ड्रॉ करूँगा ब्लैक कलर में। इसके थिकनेस को कम करता हूँ, कलर ब्लैक कलर में ही करूँगा मैं। तो ये हमारा शेर का आँख भी बन के रेडी है। अब मैं इसके फेस के ओपेसिटी को बढ़ा देता हूँ, पूरा करता हूँ। तो ये देखिए हमारा शेर का सारे पार्ट्स बन के रेडी हो गया दोस्तों। मगर थोड़ा आँख में थोड़ा डिफरेंट लग रहा है, यानी कि इस लाइन को थोड़ा और उठाते हैं, हाँ तो यहाँ से उठा दिया मैंने और थोड़ा हाँ यहाँ से भी उठा दिया। अब इसको थोड़ा सा पचका देते हैं। हाँ तो ये आप थोड़ा जूम आउट करके देखते हैं। हाँ ये आप ठीक लग रहा है दोस्तों। और चाहे तो हाँ इसके थोड़ा जो ब्लैक वाला स्पॉट है आंखों के अंदर का, इसको भी मैं थोड़ा पतला कर देता हूँ। तो सिलेक्शन टूल की मदद से मैं इसे थोड़ा सा पतला कर देता हूँ। हाँ अब हमारे शेर के सारे बॉडी पार्ट्स बन के रेडी हैं बिल्कुल। तो दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने कैसे शेर के अपने कैरेक्टर को बनाया है। इसी तरीके से आप चाहें तो आप भी बना सकते हैं। अब मैं इसे जहाँ चाहूँ, जिस एनिमेशन में चाहूँ उस एनिमेशन में मैं इसे अपने यूज कर सकता हूँ। तो इसके लिए ये कलर बार बार हट जा रहा था दोस्तों, तो मैं इसको फिर से इसके ऊपर लाइन ड्रॉ कर देता हूँ। ये क्या होता है दोस्तों, जब हम कोई कोई ऑब्जेक्ट बनाते हैं और उसमें कलर करते हैं, फिर उसके ऊपर कोई लाइन ड्रॉ कर देते हैं ना, तो वो कलर भाग जाता है। तो उस लाइन को डिलीट कर देंगे तो फिर से कलर वापस आ जाता है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों हमारे शेर का कैरेक्टर बन चुका है। इसमें आप चाहें तो इसके बाल को भी डिज़ाइन दे सकते हैं, जैसा चाहें वैसा डिज़ाइन दे सकते हैं। मैं फिलहाल इसमें कोई डिज़ाइन नहीं दूंगा, सिंपल ही रखूँगा। तो एक लाइन मैंने ड्रॉ कर दिया फिर भी, तो ये हमारा शेर का बन के रेडी है।